ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। चुनावी मौसम में राजनेताओं के लिए मतदाता भाग्य विधाता की तरह रहता है, जिसकी आवभगत पूरे चुनाव तक चलती है। लेकिन उदयपुर के मावली विधानसभा क्षेत्र के 18 गांव ऐसे हैं जहां खोखले दावों से गुस्साए लोगों ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसने प्रशासन की नींद उड़ाकर रख दी है। क्या थे दावे और क्या है इन लोगों का फैसला, इस रिपोर्ट के जरिए देखिए।
उदयपुर चित्तौड़गढ़ नेशनल हाईवे 76 पर सड़क किनारे तंबू के नीचे चल रहा ये विरोध प्रदर्शन कोई आम प्रदर्शन नहीं है, बल्कि लोकतंत्र की स्वस्थ परंपरा को साकार करने के निर्वाचन विभाग के सपने के लिए एक बड़ी चुनौती है। दरअसल डबोक इलाके में शीशम की घाटी सहित आसपास के 18 गांवों में ये ग्रामीण पिछले एक वर्ष से निर्माणाधीन हाईवे पर अपने गांव जाने वाली सड़क के पास अंडरपास की मांग कर रहे हैं। 6 लेन पर शीशम की घाटी से होते हुए करीब 2 दर्जन गांव जुड़े हुए हैं और इस 6 लेन के चौराहे पर अंडरपास नहीं बनाए जाने से ये ग्रामीण आक्रोशित है। ऐसा कतई नहीं है कि अपनी इस मांग से इन ग्रामीणों ने जिम्मेदार अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों को अवगत नहीं कराया हो, लेकिन नतीजा सिफर ही रहा। ऐसे में अब ग्रामीणों ने चुनावों में मतदान का बहिष्कार करने की चेतावनी दी है।
मुझे अनुभव है कि यहाँ अंडरपास 2005 से लगातार चल रहा है। बाकायदा कट लगने के लिए हमने एनओसी जारी की थी डालचंद जी के वहाँ कि भाई हमारे अंडरपास होना चाहिए, और अंडरपास अगर नहीं देंगे तो यहाँ 15-20 गांव तो इधर के हैं दक्षिण की तरफ से, और उत्तर की तरफ से भी 15 गांव कम से कम इसमें लगे हुए हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम चुनाव का बहिष्कार करेंगे, ये फाइनल बात है। चाहे कोई भी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे जनता दल हो, चाहे XYZ party हो, हम सबका बहिष्कार करेंगे।
यहाँ के लोगों की माने तो जब से 6 लेन हाईवे का कार्य शुरू हुआ है, अंडरपास नहीं होने के कारण सड़क पार करते समय कई बड़े हादसे हो चुके हैं। यही नहीं, कई परिवारों के चिराग इन हादसों में बुझ भी गए हैं, जिसका दर्द आज भी धरने पर बैठे कई ग्रामीणों के चेहरों पर साफ झलकता है।
अंडरपास नहीं बन्यो तो वोट नहीं डाला, नेता वो कलेक्टर वो मरने के लिए तैयार है। और मर कई लोग मर गया वरना आज तक पता नहीं है मर गया वरना परिवार बिछड़ गया आज दिन तक। हमारा रास्ता की जरूरत है और हमारा सबके लिए कितनी पब्लिक है, किसी का तकलीफ है तो आइन माने या हमें देख लो, और कोई मारी सुनवाई नहीं करो, रोड वाला नेता थाना पुलिस नहीं कार्रवाई करो, हम सब लोग जान नहीं देंगे रोड पे, पर माने तकलीफ या रोड की है।
समस्या ये है कि हमारे अंडरपास नहीं है, इसलिए हमारे बहुत दूर बन रहे, तो पास में नहीं है। हमारा 3 किलोमीटर गांव दूर है, इसलिए आज आने जाने में बहुत दुख होता है और बच्चों को स्कूल भेजना लाना बहुत तकलीफ में हम, और 50 दान 100 बार हम चित्तौड़ भी जा चुके हैं, सब नेताओं से भी मिल चुके हैं हमारे घर वाले तो, लेकिन कोई नेते ध्यान नहीं दे रहे।
बहरहाल इन ग्रामीणों की समस्या का क्या निदान निकलता है ये तो समय के साथ ही तय होगा, लेकिन अभी जनप्रतिनिधियों का इस ओर ध्यान नहीं देना उनकी लापरवाही को उजागर करता है, जिसके कारण ही ये ग्रामीण मतदान के बहिष्कार करने पर आमादा है। Ravi Kumar, first India news, Udaipur.